बस साथ रख जोशुद है शोट प्रस सिल्वर पाफ पसारा सब की जुबाँ पर इस्ट्री में कई सितारे ऐसे हैं जिन्होंने पब्लिक ली कभी अपने प्यार को स्विकार नहीं किया लेकिन दवी जुबान में बॉलिवुट के गलियारों में उनके लब अफैर की चर्चा होती रहती है ये सिलसिला आज से नहीं बलकि उस समय से चलता आ रहा है जब राच कपूर हिंदी सिनिमा के बेताज बाश्चा थे 12 मई 1946 में प्रिष्णा मलोतरा के साथ शादी के बंधन में बंधे राच कपूर का नाम नर्गिस दत से लेकर विजनती माला जैसी अभिनेत्रियों के साथ चुड़ा है परदे पर नर्गिस दत संग उनकी जोड़ी खुब जमी और दोनों ने साथ में आवारा श्री चार सुबीस अनाडी चोरी चोरी जैसी फिल्मों में काम भी किया शादी शुदा राच कपूर और नर्गिस दत एक साथ फिल्मों में काम करने के दोरान नेजी जिन्दगी में भी एक दूसरे के इतने करीब आ गए कि दोनों के प्यार की चर्चा हर तरफ होने लगी हाला कि जब नर्गिस दत ने राच कपूर को छोड़ कर सुनील दत से शादी करने का फैसला किया शूमैन इस दुख को बरदाश नहीं कर सके क्या नर्गिस दत ने दिया था राच कपूर को धोका नर्गिस दत और राच कपूर का रिष्टा तकरीबन नौ साल तक चला ऐसा कहा जाता है कि वो महस जब 16 साल की थी तब उनका दिल राज कपूर पर आया था लेकिन अक्टर डारेक्टर के पहले से शादी शुदा होने की वज़़ से उनके प्यार को मंजिल नहीं मिली साल 1958 में जब नर्गिस दत ने अभिनेता और पॉलिटीशन सुहील दत से शादी की तो राज कपूर बुरी तरह तूट गए और रोने लगे नर्गिस दत और राज कपूर की अधूरी लफ स्टोरी का जिक्र आथर मधुजैन की बुक दकपूर दफर्स फैमिली ओफ इंडियन सिनिमा में भी किया गया है इस किताब के मताबिक नर्गिस दत से ब्रेक अप होने के बाद राज कपूर ने एक जॉर्नलिस्स से अपना दर्द शेयर करते हुए कहा था कि उन्हें ऐसा महसूस हो रहा है कि उनके साथ धोका हुआ है बुक में ये भी जिक्र किया गया है कि नर्गिस और सुनील दत की शादी से राज कपूर इतना जादा तूट गए थे कि कथित तौर पर सिगरिट से अपना हाँ जला लिया था वो इस बात को सुनुश्चित करना चाहते थे कि कहीं वो सपना तो नहीं देख रहे उन्हें इस बात को समझने में मुश्किल हो रही थी कि नर्गिस जिंदगी में मूव ओन कैसे हो गई ऐसा माना जाता है कि राजकपूर के दिल में भले ही नर्गिस दत के लिए कितना भी प्यार हो लेकिन शादी शुदा होने की वजह से वो इस बात को ओफिशली कभी भी स्पेकार नहीं कर पाए हाला कि उन्होंने कई मौकों पर नर्गिस दत की तारीफ की वो दिगच अभिनेतरी को एंजलिक मानते थे और अक्सर उनके काम की तारीफ करते थे हाला कि जब दोनों की नस्दीकियों को देखते हुए राजकपूर से नर्गिस दत से जुड़ा कोई सवाल किया जाता था तो वो उसका जवाब देने से बचते थे